तो अभी हमारे पास जो इस लेक्चर के अंदर आपको मिलेगा, तो आप जो एग्जाम्पल करें वो तो ठीक है आपके सामने ये रहेगी। इसके अंदर दो पार्ट है, एक फॉरवर्ड वाला और एक बैकवर्ड वाला, आप ये कर लोगे यहाँ से देखकर, ठीक है। मेन पॉइंट में चलते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पर वन टू थ्री और फाइव का टारगेट रहता, तो पहले पांच जो आपने करने वो फॉरवर्ड के साथ करने। तो मेरे को लगता है कि आप कर लोगे, लेकिन प्रॉब्लम आ सकती है कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर डिग्री वाले के अंदर आ सकती है। तो हम इसको उठा लेते हैं, ठीक है। इसको करने की कोशिश करते हैं खुद से, और सिंग, सिंगल derivative ही हमने इसके अंदर करना है, डबल derivative इसके अंदर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो सिंगल derivative के अंदर करना तो थोड़ा ईजी रहेगा, आप थोड़ा सा हेल्प करना मेरी इसको टेबल बनाने के अंदर, ठीक है। ये हम करेंगे, आप भी करना मैं भी करूंगा, और फिर देखते हैं कि हमारे पास क्या आंसर निकल कर सामने आते हैं। सिक्स पॉइंट वन का एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। तो let's start this one, because difference table के बिना तो ये चीज़ पॉसिबल हो ही नहीं पाएगी, तो उसको तो हमें बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, आपको यहाँ पर दे रखा है साइन जीरो डिग्री, है ना। साइन जीरो डिग्री की वैल्यू इतनी दे रखी है, तो आपके पास जो लाइक हम मानकर चलते हैं कि एक हमारे पास एक्स की वैल्यू है जो डिग्री में आ रही है, और कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास वाई है जो कि हमारा साइन ऑफ एक्स रहेगा, ठीक है। ये वैल्यू हम यहाँ पर रख लेते हैं मानकर। अब हमारे पास जो एंगल दे रखे है वो जीरो डिग्री दे रखा है, आपको टेन डिग्री दे रखा है, आपको यहाँ पर ट्वेंटी डिग्री दे रखा होगा, आपको थर्टी डिग्री दे रखा है, और आपको यहाँ पर फोर्टी डिग्री तक दे रखा है, ठीक है। और कॉरस्पॉन्डिंग जो वैल्यूज हमारे पास दे रखी है साइन कॉस की, साइन की, वो हमारे पास क्या है, पहली वाली वैल्यू राजी आपको जीरो ही दिख रखी है, लिख रखा है zero point zero zero zero, तो कोई बात नहीं। दूसरी वैल्यू हमारे पास zero point one seven three six है, और तीसरी वैल्यू आपको दे रखी है zero point three four two six. आप साथ में बना सकते हो, डिफरेंस टेबल इसको बोलते हैं, zero point five double zero triple zero है, और फिर आपके पास zero point six four two eight आपको दे रखा है, ठीक है जी। और आपने सिंगल derivative ही निकालना है, और कहाँ पर x equal to ten degree पर निकालना है, तो आप तो बढ़िया रहेगा।
Sir third value zero point three four two zero है।
थ्री फोर हमारे पास यहाँ पर वैल्यू जो थर्ड वाली है वो मैं यहाँ पर पेन ने गलत लिख दी है, तो हम उसको सही कर लेते हैं, ठीक है, ये सही है, थैंक यू। अब यहाँ पर आप निकालोगे डेल्टा वाई निकालोगे डिफरेंसेस, ठीक है। तो पहला जब डिफरेंस निकालेंगे तो राजी आपका zero point one seven three six ही आ जाएगा। फिर दूसरा डिफरेंस जब आप निकालोगे तो आपके पास कैलकुलेटर होगा, तो वहाँ से zero point three four two zero minus zero point one seven three six हम निकालेंगे तो हमें मिल जाएगा zero point one six eight four मिल जाएगा, सही है। और फिर हमारा जीरो पॉइंट नेक्स्ट आ जाएगा फाइव के अंदर से माइनस करना है zero point three four two zero को, तो आपके पास आ जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव एट आ जाएगा।
Zero point six four two eight के अंदर से माइनस करेंगे zero point five zero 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 को, तो हमारे पास आ जाएगा zero point one four two eight आ जाएगा, ठीक है। फिर हम यहाँ पर सेकंड ऑर्डर के डिफरेंसेस निकालने की कोशिश करेंगे। पहला डिफरेंस यहाँ पर आएगा हमारे पास नेगेटिव में जीरो पॉइंट वन सिक्स है, एट फोर के अंदर से माइनस करें हैं zero point one seven three six को, आपको यहाँ पर मिल रहा होगा माइनस का जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव और आपको टू मिल जाएगा। चेक कर लेना, ठीक है, इतना ही आएगा टू। और फिर नेक्स्ट वाला देख लेते हैं, जीरो पॉइंट वन फाइव एट के अंदर से माइनस कर रहे हैं zero point one six eight four, तो यहाँ पर भी आपको माइनस में जा रहेगा जीरो पॉइंट है जीरो वन जीरो फोर मिल रहा है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट वाला आपको मिल जाएगा zero point one four two eight के अंदर से माइनस करना जीरो पॉइंट वन फाइव एट, तो ये भी आपको नेगेटिव मिल रहा होगा, माइनस का zero point zero one five two आपको मिल रहा है, ठीक है। अभी आप चलोगे पावर थ्री के अंदर, तो यहाँ से आपको मिल रहा होगा, आपको माइनस का पहले से zero point zero one zero four है और इसके अंदर माइनस माइनस प्लस करोगे zero point zero zero five two, तो अभी आपको मिल रहा है जी माइनस का zero point zero zero five two. क्या सही है? हाँ सही है ना आपका, सही है ना बिल्कुल, बिकॉज ये एक सौ चार है वो फिफ्टी टू और उसका डबल ही होता है ना। फिर minus zero point zero one five two है और इसके अंदर माइनस माइनस हम प्लस कर देंगे zero point zero one zero four को, तो आपका आ जाएगा माइनस का ही आएगा zero point zero zero four eight आ जाएगा। और फिर आप चलोगे पावर फोर की तरफ, तो आपको मिल जाएगा लास्ट में माइनस का zero point zero zero four eight था और minus minus plus zero point zero zero five two है, तो आपको आंसर मिल रहा है प्लस के अंदर zero point zero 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 four मिल रहा है। तो जी आपका यहाँ से आंसर आ गया खाली का इतना, ठीक है। अभी हम यहाँ पर निकाल लेंगे वैल्यूज हमें कौन कौन सी दे रखी है, तो हमारे पास क्या है, वी हैव हमारे पास राजी एक्स जो हमारे पास है वो आपको दे रखा है टेन डिग्री, तो हम यहाँ पर लेट कर लेते हैं कि हमारा एक्स जीरो भी टेन डिग्री है। तो कहने का मीनिंग कि हम यहाँ से डाटा को उठाएंगे, कुछ ऐसे हम टेबल को लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये वाली वैल्यूज हमारे पास रहेगी। आप तो इसका मतलब आपका अंडरस्टूड हो गया ना, p is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। p तो जीरो हो गया, सही है, और h की वैल्यू आपको दे रखी है टेन डिग्री दे रखी है, ये हो गया। आपको यदि आप वाई जीरो को पकड़ना चाहते हो तो वाई जीरो आपको zero point one seven three six मिलेगा, डेल्टा वाई जीरो आपको zero point one six eight four मिलेगा, और यदि आप यहाँ पर डेल्टा स्क्वायर वाई जीरो को पकड़ना चाहते हो तो वो आपको minus zero point zero one zero four मिलेगा, और डेल्टा थ्री वाई जीरो आपको मिलेगा माइनस का zero point zero zero four eight, आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। आप सिंगल derivative निकालना चाहते हो x equal to ten degree के ऊपर, तो जो आपका फॉर्मूला रहेगा एफ डैश का ना, और यहाँ पर आप लगा रहे हो एक्स आपके पास कितना है टेन डिग्री, तो आपका पी तो जीरो आएगा, फॉर्मूला आपके पास रहेगा वन ओवर एच। तो फॉर्मूला क्या होता है डियर स्टूडेंट, सबसे पहले आपके पास रहता है डेल्टा वाई जीरो रहता है, फिर माइनस का वन बाय टू आपके पास डेल्टा स्क्वायर वाई जीरो रहता है, फिर वन बाय थ्री आपके पास डेल्टा क्यूब वाई जीरो रहता है, और आपके पास वाई क्यू तक की ही वैल्यूज अवेलेबल है, तो आप इसको यहाँ पर क्रॉस कर दोगे, ठीक है, क्लोज कर देना। वन ओवर एच आपके पास है, एच की वैल्यू आपका टेन डिग्री है, अरे वाह डिग्री में करो आप, ये प्रॉब्लम आपको फेस, अरे वाह ये डिग्री के अंदर आप कर रहे हो, है ना, आपका एक्स की वैल्यू डिग्री है, बाकी सारी वैल्यू आपकी रेडियंस में है, नंबर्स में है, ध्यान रखना है, खाली एक्स की वैल्यू आपकी डिग्री में है डियर, बाकी सारी वैल्यूज आपको कहाँ पर मिल रही है, सिंपल नंबर मिल रहे हैं, वो डिग्री के अंदर नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है, इस चीज़ का, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे हम लोग। तो हमें ना ये जो बाहर वाला एच वाले वैल्यूज को आपको चेंज करना पड़ेगा रेडियन के अंदर, और आपको यहाँ पर मैं पहले करवाई देता हूँ, सिंपल सा काम है। आप डिग्री को रेडियन के अंदर कैसे चेंज करते हो राजे, डिग्री को रेडियन के अंदर आप कैसे चेंज करते हो, आपको ज़्यादा है कुछ? मेरे को तो ज़्यादा, मैं अभी बताता हूँ, मेरा तो पेन ही नहीं चेंज हो रहा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, हम सभी को पता है कि जो हमारा 180 डिग्री होता है वो किसके इक्वल होता है, पाई रेडियन के इक्वल होता है। इसका मतलब 1 डिग्री किसके इक्वल होगा, पाई ओवर 180 रेडियन के इक्वल होगा। और 10 डिग्री किसके इक्वल होगा, 10 पाई ओवर 180। तो यहाँ से कैंसिल करना तो पाई ओवर 18 आपके पास आ जाएगा। पाई को आप 20, हाँ पाई ओवर 18 आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, पाई ओवर 18। तो एच की जो वैल्यू आपके पास आ जाएगी वो पाई ओवर 18 आएगी, और यदि आप उसका रेसिप्रोकल लेंगे तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं बताता हूँ कि आपको ये जो मिल जाएगा वन ओवर एच था, एच की वैल्यू 8 आ रही है 10 डिग्री, 10 डिग्री का मतलब पाई ओवर 18 आपके पास आ रहा है, तो पाई आपका नीचे आ जाएगा, 18 आपका ऊपर आ जाएगा, ठीक है। और फिर अंदर आप वैल्यूज लिखोगे, डेल्टा वाई जीरो की वैल्यू आपको मिल रही है zero point one six eight four, फिर माइनस का one by two, delta square की आपको वैल्यू दिख रही होगी ऊपर माइनस का zero point zero one zero four, फिर प्लस वन बाय थ्री, और क्यू वाले की value minus zero zero four eight आपको दिख रही होगी। तो जी इतनी वैल्यूज आ रही है, कैलकुलेटर हमारे पास है, हम सिंप्लीफाई करके सॉल्व कर सकते हो। तो पहले मैं ब्रैकेट को सॉल्व करता हूँ जी, आपके पास है जीरो पॉइंट वन सिक्स है, एट फोर है, ठीक है, फिर माइनस माइनस आपका खाली प्लस ही होगा, माइनस माइनस खाली प्लस ही होगा, क्या है zero point zero one zero four है, और वो डिवाइड हो रहा है आपका टू के साथ, ठीक है, ये हो गया। और फिर आपका माइनस आएगा और ब्रैकेट के अंदर मैं लिख रहा हूँ जीरो पॉइंट जीरो जीरो आपका फोर एट और वो डिवाइड हो रहा है आपका थ्री के साथ, ब्रैकेट को बंद कर दिया। अब इसका पूरे का आंसर हमें जो देखने को मिल रहा है राजे, आप लोग भी मैच करना, इसलिए मैं हर एक स्टेप यहाँ पर लिखने की कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए। जीरो पॉइंट वन सेवन टू है, इसका आंसर आप कैसे करोगे, इसको मल्टीप्लाई करना आपने एटीन के साथ कर दिया सर जी, और डिवाइड करना आपने इसको पाई के साथ। तो डियर मेरे पास जो आंसर देखने को मिल रहा है, अभी मेरे को पता नहीं बुक के अंदर क्या है, zero point nine eight five four eight है, मैं इसको फाइव फाइव कर सकता हूँ, ठीक है, रैशनलाइजेशन कर सकता हूँ। सिक्स पॉइंट वन के अंदर अभी हमने सेकंड क्वेश्चन कर रखा है, और यदि आप सेकंड क्वेश्चन अपनी बुक के अंदर जाएंगे राजे, ये हमने सेकंड क्वेश्चन कर रखा है, और यदि आप बुक के अंदर जाएंगे तो इसका आंसर आप यदि नीचे आकर देखोगे तो आपको zero point nine eight double five मिलेगा, और हमने राउंड ऑफ करके कितना लिखा zero point nine eight double five. तो इसका मतलब ये चीज़ हमारी सही में चल वर्क कर रही है। तो यदि आप साइन डिग्री वाला सम कर सकते हो तो मेरे को लगता है कि यार आप हर एक सम कर सकते हो सिक्स पॉइंट वन का, यदि हम बात करें एक्सरसाइज के अंदर फॉरवर्ड के अंदर, ठीक है। तो क्या आप कर सकते हो ना, यस और नो में आंसर बताइएगा।
Yes sir.
Okay very good राजी। तो अभी हम क्या करेंगे, एक क्वेश्चन जो मैंने आपको करवा दिया, बाकी आपके लिए होमवर्क में मैं दे दूंगा, बिकॉज आपको खुद से ट्राई करनी का क्या टाइम लगेगा, कोई टाइम नहीं लगता, सिंपल थोड़ा सा टाइम लगता है, आपको हो जाएगा। जे वाला क्वेश्चन भी सेम चलेगा, जे भी आपका सेम चलेगा, इधर भी आपका सेम चलेगा। इन सभी के अंदर आज आपको यहाँ पर पी की वैल्यू जीरो मिलेगी, पी की वैल्यू जीरो मिलेगी, पी की वैल्यू आपको जीरो मिलेगी। जैसे ये वन पॉइंट सेवन फोर के ऊपर काम करने की क्या बात करूँ तो आप यहीं से स्टार्ट करेंगे इसको एक्स जीरो लेट करके, इसके अंदर आप वन पॉइंट फाइव इसको एक्स जीरो लेट करेंगे और इसके अंदर आपका इसको एक्स जीरो लेट करेंगे, तो अकॉर्डिंगली हो जाएगा। अब रही प्रॉब्लम किस क्वेश्चन की आती है, क्वेश्चन नंबर वन की तरफ यदि हम चलते हैं, इसको आपको टू टाइम्स करना होता। सबसे पहले आपको find the rate of change single derivative की बात कर, आपको प्रेशर का करना है with respect to volume, pressure का with respect to volume when volume is two, मतलब वॉल्यूम आपका टू होगा तो क्या रेट ऑफ चेंज आएगी, आप डीपी ओवर डीवी निकालना चाहते हो, डीपी ओवर प्रेशर का DP over DV, DP over आप डीवी निकालना चाहते हो, तो ये आपका फॉर्मूला यहाँ से बनेगा। करें इसको स्टार्ट, बिकॉज है तो सिंपल लेकिन समझ नहीं आ रहा कि फॉर्मूला कैसे बनाएंगे ना, ये दिक्कत आएगी ना हमारे पास कि नहीं आएगी। कोई एक बच्चा कह दे कि सर जी नहीं तो ये तो इजी है, तो मैं वहीं पर <laughs> छोड़ने वाला हूँ इसको, ठीक है, मजाक कर रहे हैं राजे, कर लेते हैं। सबसे पहले यदि हम सिर्फ वन, मैं सिर्फ पॉइंट फर्स्ट की बात करता हूँ कि मेरे को फाइंड क्या करना है, मेरे को टू फाइंड करना है rate of change of pressure P का विद रिस्पेक्ट टू मेरे को वी करना है, जो हमारे पास क्या आता है वॉल्यूम आता। आपको ये चीज़ करनी है। तो मैं इसका टेबल बनाकर चलूँगा। मैं फर्स्ट पार्ट की बात कर रहा हूँ, मेरे पास वॉल्यूम दे रखे हैं, मेरे पास प्रेशर दे रखा है, तो बस मेरे को अपना माइंड को थोड़ा सेटअप करके रखना है। ये मेरे पास टू है, फोर है, सिक्स है, एट और नीचे जाकर हमारे पास टेन होगा, ये नीचे जाकर टेन हमारे पास दे रखा है। और प्रेशर हमारे पास है राजे वन जीरो फाइव है, आपको फोर्टी टू पॉइंट सेवन दे रखा है वॉल्यूम इतने के लिए, और फिर आपका प्रेशर कम हो रहा है ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री है, और फिर से हमारा सिक्सटीन पॉइंट सेवन और लास्ट में जाकर हमारा थर्टीन रह जाता है। हम यहाँ पर डिफरेंसेस निकालेंगे प्रेशर के विद रिस्पेक्ट टू आपके डिफरेंसेस राजे आएंगे, तो आपको खाली यहाँ पर माइनस करना है, तो आपका जो आंसर आ जाएगा फोर्टी टू माइनस आपका सेवन है, इसके अंदर से आप वन जीरो फाइव निकालेंगे फोर्टी टू पॉइंट सेवन के अंदर से, तो आपको राजे यहाँ पर आंसर में देखने को मिलेगा माइनस का सिक्सटी टू पॉइंट थ्री देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी फाइव है, पॉइंट थ्री है और माइनस करें हम फोर्टी टू पॉइंट सेवन इसके अंदर से करें तो हमें यहाँ पर आंसर मिलेगा माइनस का सेवनटीन पॉइंट फोर मिलेगा। और नेक्स्ट आज हम यहाँ पर करें सिक्सटीन पॉइंट सेवन के अंदर से माइनस करें ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री को माइनस करें तो आपको राजी मिलेगा माइनस का एट पॉइंट सिक्स देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट हम थर्टीन के अंदर से माइनस करें सिक्सटीन पॉइंट सेवन को माइनस करें तो आपको देखने को मिलेगा माइनस का थ्री पॉइंट सेवन मिलेगा। आप राजे सेकंड ऑर्डर के चले जाओ अंदर, सेकंड ऑर्डर के अंदर हमें क्या देखने को मिलेंगे, सबसे पहले माइनस का सेवनटीन पॉइंट फोर हमारे पास था और उसके अंदर से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट आपको थ्री हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर फोर्टी फोर पॉइंट नाइन देखने को मिलेगा। फिर माइनस का एट पॉइंट सिक्स था और माइनस माइनस प्लस हमारे पास सेवनटीन पॉइंट फोर हो जाएंगे डबल ऑर्डर के अंदर, तो आपको ये राजी एट पॉइंट एट देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट माइनस थ्री पॉइंट सेवन था और माइनस माइनस प्लस हमारे पास एट पॉइंट सिक्स हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर फोर पॉइंट नाइन देखने को मिलेगा। इधर आपके पास क्यूब ऑर्डर के डिफरेंसेस आ रहे हैं, एट पॉइंट एट हमारे पास है और माइनस करेंगे फोर्टी फोर पॉइंट नाइन को तो आपको मिलेगा देखने को माइनस का थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव वन है। और फिर फोर पॉइंट नाइन के अंदर से आप माइनस करोगे एट पॉइंट एट को तो आपको मिल जाएगा देखने को माइनस का थ्री पॉइंट नाइन। और यदि आप इसको फोर्थ ऑर्डर के अंदर जाकर देखोगे तो माइनस थ्री पॉइंट नाइन आपको दे रखा है और माइनस माइनस राजी आपको प्लस थर्टी सिक्स पॉइंट वन आपको मिल जाएगा, तो इधर आपको मिल जाएगा थर्टी टू टू पॉइंट टू आपको मिल जाएगा। तो ये आपके पास लास्ट वाला। अभी आपका वॉल्यूम बोल रहा है कि जब आपका वॉल्यूम टू होगा तब आपने इस क्वेश्चन के अंदर काम करना। अब वॉल्यूम बोल रहा है कि आपका टू आ गया तो ये आपका एक्स जीरो रहेगा, ठीक है, तो ये आपका वाई जीरो रहेगा, तो आप यहीं से वैल्यू को लेकर चलेंगे यहाँ तक। अब आपको पता चला गया कि वॉल्यूम आपका कितना है, यहाँ पर आपको दे रखा है राजे, तो लेट करा कि हमारे पास वी जीरो आपका टू आ रहा है और आपके पास बी वी टू है, तो आपका पी कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। एच आपके पास कितनी है, टू है। यहाँ पर फोर तक ये लिख रहे हैं तो हमें हमारा फॉर्मूला पता होगा कि यदि हम यहाँ पर D P over D X की बात कर रहे हैं, ठीक है, कहाँ पर जब हमारे पास वॉल्यूम टू होगा तो इसका फॉर्मूला वन ओवर एच रहेगा राजे। यहाँ पर डेल्टा पी आपके पास आ जाएगा, डेल्टा पी वाई जीरो इसको हम लिख सकते हैं। फिर माइनस का वन बाय टू आपके पास delta square Y P zero आ जाएगा, one by three delta Q आपके पास पी जीरो आ जाएगा और फिर माइनस का one by four delta four P zero आपके पास देखने को मिलेगा। और हमें फोर्थ ऑर्डर के डिफरेंस ही पता है तो हम यहाँ पर खाली वैल्यूज पुट करने वाले हैं। बाहर वन हमारे पास वन बाय टू आ रहा है जी। पहली वैल्यू आप देखोगे डेल्टा जो हमारे पास मिल रही है पी जीरो की माइनस के सिक्सटी टू पॉइंट थ्री है, माइनस का सिक्सटी टू पॉइंट थ्री, फिर माइनस के वन बाय टू और हमारे पास जो डेल्टा स्क्वायर पी जीरो आ रही है वो कितनी है, फोर्टी फोर पॉइंट नाइन है, फोर्टी फोर पॉइंट नाइन है। फिर प्लस का वन बाय थ्री और आपको जो क्यू वाली वैल्यू है पावर थ्री वाली वो कितनी मिल रही है, माइनस के थर्टी सिक्स पॉइंट वन आपको मिल रही है, ठीक है। और फिर आपका माइनस का वन बाय फोर आ जाएगा और आपको पावर फोर वाला कितना मिल रहा है, थर्टी टू पॉइंट टू मिल रहा है, थर्टी टू पॉइंट टू आपको मिल रहा है। यहाँ पर ब्रैकेट बंद कर दी। अभी इसको राजे पूरे को सॉल्व करेंगे, आप लोग भी कर सकते हो साथ में। मेरे पास पहला है माइनस का सिक्सटी टू पॉइंट थ्री है, और फिर एक ही माइनस आ रहा है और ब्रैकेट के अंदर मैं लगा सकता हूँ कि 44 है मेरे पास पॉइंट नाइन है और ये डिवाइड हो रहा है टू के साथ, ब्रैकेट बंद कर लेते हैं। और फिर हमारे पास फिर से माइनस आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर थर्टी सिक्स पॉइंट हमारे पास वन है और डिवाइड करना हमें इसको थ्री के साथ, ब्रैकेट क्लोज कर दिया। और फिर हमारे पास माइनस है ब्रैकेट के अंदर हमारे पास थर्टी टू पॉइंट टू है और डिवाइड करें हम इसको फोर के साथ, ब्रैकेट क्लोज। इस पूरे का आंसर मेरे पास जितना भी आ गया उसको फिर से मैं टू से खाली यहाँ पर डिवाइड करने वाला हूँ। मैं प्रॉपर इस वाले पार्ट को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे पास इसका जो derivative आएगा उसका आंसर कितना आएगा। पहले वाले पार्ट का आंसर आंसर मेरे पास जो कैलकुलेटर का आ चुका है मैं वो आपके लिए शेयर करूँगा। मेरे पास 52.4166667 आ रहा, तो यदि आप अप्रोक्सीमेट करना चाहते हो तो आप माइनस फिफ्टी टू पॉइंट फोर लिख सकते हो कि हमारे पास इतने यूनिट इसका आंसर आएगा। ये पहले वाले पार्ट की हम यहाँ पर बात करें हैं, एक बार बुक के अंदर आप जाओगे, फर्स्ट पार्ट की हम यहाँ पर बात करें हैं, इसका आंसर आप नीचे जाकर मैच करना आपको मिल जाएगा माइनस के फिफ्टी टू पॉइंट फोर मिल जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर तो हमारे पास हो गया। सर जी सेकंड पार्ट का आंसर कैसे निकालेंगे, वो क्वेश्चन हमारे माइंड में रहेगा, जहां पर हमें जी D B over T P निकालना है, हमें वॉल्यूम का विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर निकालना है। सर जी कैसे निकालोगे, तो मेरे को जो लगता है मैं अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग करूँगा तो मैं इसको पार्ट टू के अंदर जाऊँगा तो मैं पूरे फॉर्मूले को चेंज करने वाला हूँ अभी। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पार्ट टू के अंदर अजी हमें इस फॉर्मूले को वापस से चेंज करना पड़ेगा। अभी मैं प्रेशर को पहले लिख रहा हूँ, वॉल्यूम को मैं बाद में लिख रहा हूँ, बिकॉज मेरे को पी ओवर बी निकालना है, ठीक है। तो प्रेशर मेरे पास था वन जीरो फाइव था, ठीक है, आपके पास प्रेशर वन जीरो फाइव था, लेकिन प्रेशर आपके पास कम हो रहा है। और यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि क्या आप सेम यूनिट के साथ कम हो रहा है, नहीं। तो ये कैसे करोगे आप, आपको वॉल्यूम का विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर निकालना when P is equal to one zero five. तो ये एक बड़ा चैलेंज हमारे पास सामने मिलकर आ रहा। यदि हम ऐसे सोचेंगे कि हम P की वैल्यू यहाँ पर लिख लेते हैं और हम न्यूटन फॉरवर्ड लगा देंगे, आप न्यूटन फॉरवर्ड लगा ही नहीं सकते। क्यों नहीं लगा सकते? बिकॉज जो आपके पास P है ना, x की वैल्यू जिसके विद रिस्पेक्ट टू आप कर रहे हो, उनके अंदर ना इक्वी डिस्टेंस नहीं है। वो जैसे ये यहाँ पर कुछ और डिस्टेंस आ जाती है, इधर आपका कुछ और डिस्टेंस आ गई, इधर आपके पास कुछ और डिस्टेंस डिस्टेंस आ रही है, तो इधर आपके पास कुछ और आ रही है। तो आप इस मेथड से तो इसको बिल्कुल भी नहीं करने वाले, तो यहाँ से हम नहीं कर पाएंगे। अब और क्या चीज़ आपके पास आती है, रेसिप्रोकल करना होता है, क्या करना होता है आपको D P over D X तो पता चल गया, लेकिन आपको D X over D P, like यहाँ पर बी था आपका, ये आपको था, तो आप कैसे कर सकते हो? Someone anyone who want to tell me कि सर इसका ऐसे कर सकते हैं हम, क्या नहीं कर सकते? कोई बंदा बताना चाहता आपकी क्लास के अंदर से, किसी के पास कोई इसका आइडिया हो और प्लीज़ आप शेयर कर सकते हो। डिस्कशन क्लास चल रही है, साथ में एक पार्ट मैंने सॉल्व करा, मैंने साइन वाला भी करा, इसको भी करा, भी खाली आप इसके अंदर मेरे को आइडिया दे सकते हो कि सर जी हम इसको ऐसे कर सकते हैं क्या। Anyone who want to share your ideas with us, ठीक है, कर सकते हो आप।
बताओ दारा कैसे करना है इसको आपने?
पता नहीं सर, मेथड तो नहीं पता, अगर हम इसका डायरेक्ट इनवर्स निकालेंगे तो आंसर सही आ रहा है, बाकी इतना ही पता है।
खाली जो आपने अभी कर रखा है, जो आपने खाली कर, आप बोल रहे हो कि यदि हम इतना हमने कर रखा है, आप इसका इनवर्स मतलब रेसिप्रोकल ले रहे हो तो हमारा आंसर बन रहा है ना।
हाँ जी सर, फिर तो आंसर बन रहा है अगर हम उसका रेसिप्रोकल करते हैं तो।
हाँ इसका आंसर,
पर पर मेथड नहीं पता सर।
हाँ मेथड मैं आपको बताता हूँ अभी, है ना। वैसे मेथड इसका बनेगा नहीं, यदि मैं, इसीलिए मैंने इसको ऐसे स्टार्ट करने की कोशिश करी कि यदि हमारे माइंड में ऐसा है कि यार हम इसको पार्ट टू को ऐसे कर लें कि प्रेशर को आगे रख लेते हैं, वॉल्यूम को हम पीछे रख लेते हैं, प्रेशर को हम आगे रख लेते हैं, वॉल्यूम को हम पीछे रख लेते हैं, और हमारे माइंड से ये चीज़ स्किप कर जाए, मतलब कौन सी चीज़ स्किप कर जाए कि हम न्यूटन फॉरवर्ड interpolation तब लगाते हैं जब हमारे पास जहाँ पर सेम डिस्टेंस आएगी तब लगाएंगे। लेकिन यदि ये माइंड से स्किप कर गया और हमने इतनी मेहनत कर दी कि खाली जैसे मैंने यहाँ पर पी निकाला, हम डेल्टा वी निकालना स्टार्ट कर दे, delta B square, delta B cube, delta B की पावर फोर निकालेंगे, और फिर हम क्या करेंगे यहाँ पर स्मार्ट वर्क करेंगे, यहाँ पर हम क्या निकाल देंगे, यहाँ पर बी वी लगा देंगे और उसकी वैल्यू पुट करना स्टार्ट करेंगे, आंसर निकाल कर आ जाएंगे। तो वो चीज़ आपकी रॉन्ग हो जाएंगी, वहाँ पर आपका मेथड वर्क नहीं करेगा, ठीक है, वो चीज़ आपके सामने आती है। अभी यदि आप यहाँ पर D Y over D X कर लेते हो, ठीक है, और यदि आप इसको मल्टीप्लाई कर देते हो D X over D Y के साथ, तो आपको पता कि आपका आंसर कितना आएगा, खाली वन आएगा ना। अब आपने ये चीज़ तो निकाल चुके हैं, लेकिन आपको अभी इसको फाइंड आउट करना चाहते हो, तो इसका आंसर आपके पास कितना आ जाएगा, D X over D Y is equal to one over आपका D Y over D X आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ देखो, यदि आपका रहे ये एक्स जीरो के ऊपर काम कर रहा था, यदि आप इसके ऊपर एक्स जीरो के ऊपर काम करें तो ऑब्वियसली इसके ऊपर आप वाई जीरो के ऊपर ही काम करोगे। लाइक आपका जो पॉइंट है जिसके ऊपर आप निकाल रहे हो वो आपका X zero comma Y zero है। जब आप वाई का विद रिस्पेक्ट टू एक्स निकाल रहे हो तो आप with respect to X zero को यूज करें। यदि आप एक्स का विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो ऑब्वियसली आप वाई जीरो को ही करेंगे, तो अंडरस्टूड है कि आप वन जीरो फाइव के ऊपर ही काम करेंगे, तो आपका यहाँ पर रेसिप्रोकल लेकर काम बन जाएगा। आप रेसिप्रोकल यहाँ से ले सकते हैं कि हम यहाँ पर डी बी ओवर यदि डी पी की बात करते हो और पी हमारे पास वन जीरो फाइव जो कि आपका एक्चुअल के अंदर वाई जीरो है, वो आपका one over D P over D B आ जाएगा, जो कि आपका X B is equal to two पर था। तो यहाँ से आपका माइनस का फिफ्टी टू पॉइंट फोर है। हम यदि इसका रेसिप्रोकल लेते हैं, माइनस का फिफ्टी टू पॉइंट फोर का यदि हम रेसिप्रोकल लेते हैं तो हमारे पास जो आंसर बन रहा है वो आंसर हमारे पास बन रहा है, आ रहा जी आंसर हमारे पास आ रहा है माइनस का zero point zero one nine zero है, तो हम इसको ऐड कर सकते हैं और आप अपनी बुक के अंदर जाकर इसको चेक भी कर सकते हैं। This will be your answer, ठीक है। तो इसके साथ क्या होगा, एक बार ज़रा आप अपने पास, आपके पास सोल्यूशन रहेगा, आप उससे भी मैच करके मेरे को अभी बता सकते हो, ठीक है। एक मिनट लो, वहाँ से क्लियर करो कि हाँ सर ये हमारा ऐसे ही करना, ठीक है, बिकॉज मेरे पास हाँ कर लो, फिर हम इसको ख़त्म करके आगे का सोचते हैं कि आगे हमने क्या करना है, ठीक है।
ओके सर।
तो ये तो आपकी होगी सारी की सारी एग्जाम्पल्स, सॉरी प्रॉब्लम्स होगी। फर्स्ट के दोनों पार्ट हो जाएंगे, सेकंड भी हो गया, थर्ड भी हो गया, फोर्थ भी हो गया, फिफ्थ भी। तो इसके साथ आपकी जो एक्सरसाइज 6.1 है वो हमारी 50% डन हो चुकी है। अभी हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा कि हमें डबल derivative निकालने हैं, लेकिन उन वैल्यू के ऊपर निकालने हैं जहाँ पर हमारी वैल्यूज़ कहाँ पर होगी, कहाँ पर होगी, एंड के पास होगी, ठीक है, एंड पर होगी। तो हमें यहाँ पर न्यूटन बैकवर्ड यूज़ करना पड़ेगा, तो वो हम नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर करते हैं, ठीक है। तो thank you for watching this one. तो दारा आप क्या बता सकते हो, इसका आंसर सही है?